हो गया। प्यारे साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है dls education vidyakul. प्यारे साथियों मैं आपको बता दूं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आप सभी का admit card जारी कर दिया गया है और ये रहा आपका फाइनल admit card, इस रूप का आया हुआ है। लेकिन इस admit card में लगभग 16 प्रकार के निर्देश दिए गए हैं, जिस निर्देश को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आप परीक्षा से बाहर भी हो सकते हो। तो साथियों एक बार आप इस क्लास को उन बच्चों के पास शेयर कर दीजिए जो इस वर्ष 2024 में एग्जाम देने वाले हैं बिहार बोर्ड से। ये इस प्रकार से admit card है। जब आप admit card लेकर के आओगे तो आपको निर्देश भी देखने को मिलेगा। ये बिहार बोर्ड जो है admit card पे लिख के देता है, भाई साहब अगर आपने ये चीजें गलती की तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो ये कौन कौन सा निर्देश है उसे हम लोग विस्तार से समझेंगे। हो सकता है कि आपके पास निर्देश मिले लिखा हुआ रूप में तो आपको समझ में नहीं आया कि उसके कहने का क्या मतलब है, ठीक है। तो एक बार साथियों शेयर करेंगे, एक बार दबा करके शेयर करेगा, मजा आएगी आज की क्लास में, क्योंकि ये बिहार बोर्ड द्वारा ये जो आपका जारी किया गया इसमें कुछ कंडीशन है, उस चीज को हमको फॉलो करनी होगी। साथियों मैं आपको बता दूं कि ये आपका admit card मिलेगा, यहां पे आपका फोटो, यहां पे आपका नाम, सब कुछ रहेगा। ये इस तरीके से आपका admit card होगा, जिसमें अब पहली बार जो है, पहली तो चेंजिंग मैं बता दूं कि लगभग एक दो सालों से आपका बीएसईबी जो है यूनिक आईडी जारी कर रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पे स्कूल कोड एवं उसका नाम दिया गया रहेगा। मैं यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे थोड़ा सा हाइड कर दिया हूं, मिटा दिया हूं एक दो अक्षर, ठीक है। परीक्षार्थी का नाम यानी कि आपका नाम दिया हुआ रहेगा, माता का नाम दिया हुआ रहेगा, पिता का नाम दिया हुआ रहेगा, परीक्षार्थी का आधार नंबर दिया गया रहेगा। कई सारे बच्चों का आधार नंबर नहीं दिया रहता है तो आप परेशान मत होइएगा। जो दिक्कत है वो भी मुझसे पूछे, मैं लाइव हूं बिल्कुल। हाँ, नहीं मिला है तो आप लोग अपना admit card स्कूल से ले सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। स्कूल से admit card आपकी मिल जाएगी, बट इत्मीनान से बढ़िया से समझिए, क्लास को छोड़ के जाओगे फिर दिक्कत हो जाएगी। 16 प्रकार के निर्देश जारी किए गए हैं और एक एक निर्देश आपके लिए काफी जरूरी है। यहाँ पे आपके जन्मतिथि दी गई होगी, ये सब कुछ पहले मिला लीजिएगा, मैं इसलिए कह रहा हूँ। आपकी जाति दी गई होगी, बीसी वन है, क्या है क्या नहीं है। आपके पंजीयन संख्या यहाँ पे दिया गया रहेगा, अपना मिला लीजिएगा। रोल कोड यहाँ पे आपका रहेगा, रोल नंबर यहाँ पे आपको दिया रहेगा, इसी से आपकी पहचान होगी स्कूल में। मैं यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए थोड़ा सा मैंने हाइड कर दिया है ताकि दिक्कत ना हो जिस स्टूडेंट का ये admit card है, ठीक है। यहाँ पे परीक्षा केंद्र का नाम दिया गया रहेगा, ये चीज समझिएगा। उसके बाद से then यहाँ पे आपके जो जिस सब्जेक्ट में आपका एग्जाम है, जौन से सीटिंग में आपका एग्जाम है, काफी सारे बच्चों का द्वितीय शिफ्ट में एग्जाम होगा यानी कि द्वितीय पाली में होगा, और काफी सारे बच्चों का प्रथम पाली में एग्जाम होगा। इसे ध्यान से समझिएगा। द्वितीय पाली में एग्जाम होगा तो आपका एग्जाम दो बजे से शुरू होगा और पांच बज के पंद्रह मिनट पे खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर वही साइंस और सोशल साइंस की बात करते हैं तो दो बजे शुरू होगी लेकिन चार बजकर पैंतालीस मिनट पर ही खत्म कर ली जाएगी, क्योंकि वो अस्सी नंबर का ही पेपर होता है, दसवीं के मैं बात करता हूं, ठीक है।
अब साथियों, क्या आप लोग उत्सुक हो कि 16 प्रकार के नियम कौन कौन से बिहार बोर्ड द्वारा जारी किए गए हैं, उसे सर बता दीजिए। तो एक बार फटाफट से साथियों लाइक करके शेयर करना, दबा के साथियों शेयर करना, हर एक बच्चों के पास ये वीडियो पहुंचनी चाहिए और आप लोग स्टेटस वगैरह भी लगा दीजिए। और कुछ खास चर्चा भी मैं आपको करने वाला हूं। ट्वेल्थ के लिए admit card के बच्चे अगर बात कर रहे हैं तो ट्वेल्थ का admit card लगभग 21 जनवरी को जारी किया जाएगा, लेकिन बिहार बोर्ड के दसवीं का admit card जारी कर दिया गया है। इंटर का भी admit card जारी किया गया है, लेकिन केवल प्रैक्टिकल का। मैट्रिक के बच्चों का प्रैक्टिकल का और सैद्धांतिक परीक्षा यानी कि फाइनल परीक्षा दोनों एक ही में admit card जारी होता है, यानी कि सिर्फ एक admit card जारी होता है। इसलिए पहले जारी हो गया है क्योंकि इन बच्चों का प्रैक्टिकल का एग्जाम 18 तारीख से है, लेकिन आप सभी का फाइनल एग्जाम है और उसके पहले प्रैक्टिकल हो चुकी है, इसलिए पहले जारी किया गया था, ठीक है। Then आप एक बार थम्स अप करिए, इमोजी भैया फटाफट से सर, स्माइल वाला चेहरे पर मुस्कान लाइए एकदम फटाफट से, तो एक बार जल्दी से, ताकि मैं बताना शुरू करूं आप सभी को। बिल्कुल साथियों, yes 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 yes, सबका यस आ रहा। चलिए आइए समझते हैं साथियों, ये ओरिजिनल admit card है और इस admit card में जो निर्देश दिए गए हैं, अगर आप अच्छे से, अगर आपको यहाँ पे पढ़ा नहीं जा रहा होगा तो मैं पढ़ के समझाऊंगा, आप परेशान मत होइएगा। वैसे admit card जो मिलेगी आपकी ना, ये सब admit card पर ऐसा ही लिखा हुआ रहेगा। इस निर्देश को अच्छे से पढ़िएगा। सबसे पहले कहा गया परीक्षार्थी के लिए आवश्यक निर्देश। निर्देश क्या है भाई साहब, उसे समझते हैं। पहला तो ये बात जो आपको जानते हैं कि आप लोग बीएसईबी यूनिक आईडी जारी किया गया है, जो रेगुलर और प्राइवेट परीक्षार्थी हैं उन्हीं का जारी किया गया, यानी कि जो फाइनल परीक्षा जो है एक सालों से पढ़ रहे हैं उनका, यानी कि दोबारा वो परीक्षा नहीं दे रहे हैं, उनके लिए ये बीएसईबी यूनिट आईडी जो है वो जारी किया गया। ये तो ज्यादा खास बात नहीं है, लेकिन फिर भी खास है, ठीक है ना। इसको आपको आ, उसमें भरना होता है, ठीक है, बीएसईबी यूनिक आईडी। चलो यहां से देखो, ये जो admit card है वो सेंटअप परीक्षा में जो परीक्षार्थी सफल हुए हैं, पास हुए हैं, उन्हीं के लिए मान्य होगा, अन्यथा यह मान्य नहीं होगा। यानी उन्हीं बच्चों का जारी भी किया गया है जो सेंटअप एग्जाम में परीक्षा में पास हुए हैं। Then अगला चीज आप ध्यान से समझिएगा, अब यहां से शुरू होती है सर आपका आवश्यक निर्देश जो बिहार बोर्ड ने जारी किया है, और इसके कारण आपको दिक्कत ना हो इसलिए समझ लीजिए। सबसे पहले परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र पर इस प्रवेश पत्र के साथ साथ फोटो युक्त पहचान पत्र लाना अनिवार्य है। अब समझना, पहला नोट करो कि admit card के साथ साथ आपको एक आईडी लेकर के जानी है, लेकिन वही आईडी मान्य होगी जिस आईडी पे आपकी फोटो रहेगी। यानी कि आप आधार कार्ड का लेकर के जा सकते हो, कोई अदर आईडी आप न लेकर के जाइएगा जिस पे आपका फोटो नहीं चिपकाया गया हो, नहीं तो एग्जाम सेंटर पे जाने के बाद से आपको समस्या हो जाएगी। पहला बात ये नोट कर लिए कि admit card के साथ साथ आपको एक आईडी कार्ड लेकर जानी पड़ेगी, जैसे कि आधार कार्ड जिसपे फोटो रहेगा। आधार कार्ड के अलावा कुछ और भी लेके जा सकते हैं, जैसे कुछ बच्चों का ड्राइविंग लाइसेंस हो गई है, ड्राइविंग लाइसेंस आपकी बनी नहीं होगी अभी, है ना, मैंने ऐसे ही बोल दिया। उसी प्रकार कोई भी अगर आईडी होगी, मतलब आधार कार्ड के अलावा जिसपे आपका फोटो होगा, वो लेके जा सकते हैं। अगला निर्देश, प्रथम पाली परीक्षार्थी को परीक्षा प्रारंभ होने के समय से साढ़े नौ बजे बजे से 30 मिनट पूर्व अर्थात 9 बजे तक ही और द्वितीय पाली के परीक्षार्थी को द्वितीय पाली के परीक्षा प्रारंभ यानी कि शुरू होने के 2 बजे से पहले यानी कि 30 मिनट पहले यानी कि डेढ़ बजे आपको परीक्षा हॉल में शामिल हो जानी है। अब देखो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, बिहार बोर्ड ने यह साफ साफ दावा करता है कि आपकी एग्जाम प्रथम पाली में जिन बच्चों का होगा, ध्यान से समझिएगा, उनका एग्जाम साढ़े नौ बजे से होगा, लेकिन अगर नौ बजकर एक मिनट भी हुआ तो समझो कि आपकी प्रवेश नहीं मिलेगी, यानी कि आधे घंटे पहले आपको एग्जाम सेंटर में बैठ जाना है, जिसके कारण जो परीक्षा में पेपर लीक का मामला सुनते रहते हो इससे बचा जा सके, है ना। क्योंकि आधे घंटे जब आप पहले पहुंच जाइएगा तो आधे घंटे के अंदर में पेपर भी लीक होता है तो आपको मिलेगा नहीं, है ना। मतलब मैंने ऐसे ही कह दिया, ठीक है। तो बात बिहार बोर्ड का कहने का मतलब यही है कि परीक्षा साढ़े नौ बजे से शुरू होगी, लेकिन नौ बजे के पहले आपको अपने सीट पर बैठना होगा, यह बिहार बोर्ड कह रही है। दो बजे पहला पेपर शुरू होगा द्वितीय पाली की, तो उसमें डेढ़ बजे अपने एग्जाम हॉल में अपने सीट पर बैठे रहोगे, यानी कि आप एग्जाम हॉल में कम से कम एक घंटे पहले आप सेंटर पे पहुंच जाना, सेंटर पे, और आधे घंटे पहले आप लोग एग्जाम हॉल में सीट पे बैठ जाना जाकर के। सीट में जब जाओगे तो चीट वगैरह चेक कर लेना कि कहीं चीट वगैरह कुछ पूजा वूजा नहीं ना है, बस ये चीजें ध्यान रखना। ओके, then ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीजें बिहार बोर्ड द्वारा बताया गया। सबसे खास बात बताया गया ये ठंडी का माहौल चल रहा है, बहुत ज्यादा ठंडी है, लेकिन बिहार बोर्ड ने यह निर्देश जारी कर दिया कि परीक्षार्थी परीक्षा भवन में जूता मोजा पहन करके सर्वथा वर्जित है, नहीं पहन के जा सकते हैं, यानी जूता मोजा आप पहन के नहीं जा सकते हैं। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन अंतिम में ठंड इतनी ज्यादा पड़ी जिसके कारण बिहार बोर्ड को यह फैसला बदलना पड़ा। लेकिन अभी तक यह बिहार बोर्ड कह रहा है कि जूता मोजा पहन करके स्कूल हॉल, परीक्षा हॉल में नहीं जाना है। ओके, मैं सबका कमेंट पढ़ूंगा, मैं सबका कमेंट पढ़ूंगा, पहले एक बार मैं समझा लूं, ठीक है। उसके बाद कहा गया है कि विलंब से आने वाले परीक्षार्थी को परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। अगर कोई बच्चा विलंब से जाता है, लेट से जाता है, तो परीक्षा हॉल से उसे बाहर कर दिया जाएगा। काफी सारे न्यूज भी सुनते हो कि काफी सारे लड़कियां या लड़के जाते हैं, पांच दस मिनट ट्रैफिक में फंस जाते हैं, तो उनके कारण लेट हो जाती है, तो कई बार कई सेंटर पे उसे एंट्री नहीं किया जाता है, नहीं दिया जाता है। ये कई बार मामला आपने सुना होगा, तो इसको थोड़ा सा बचते बचाते जाइएगा, ठीक है। जूता मोजा पहन के नहीं जानी है, परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। परीक्षा केंद्र में calculator, mobile phone, Bluetooth, earphone, electronic jackets कोई किसी का भी प्रयोग नहीं करनी है। यह बिहार बोर्ड साफ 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 दावा करता है। बिहार बोर्ड कहता है कि परीक्षार्थी परीक्षा भवन में प्रवेश पत्र में पेन पेन के अलावा कुछ भी नहीं ले जाएंगे और अपने ही सीट पे बैठेंगे। हर एक बच्चे का सीट अलग अलग होगा और अपने ही सीट पे आपको बैठना होगा। यह बिहार बोर्ड दावा करता है कि आपको ऐसा ही करना होगा। पेन के अलावा और अपने एडमिट कार्ड और एक आईडी कार्ड के अलावा आप कुछ नहीं लेके जा सकते हैं। आप ऐसे सिंपल जाना होगा आपको बिना कुछ लिए, है ना। यह बिहार बोर्ड बात कर रही है।
सब किसी का admit card नहीं मिला है तो मिल जाएगा यार, स्कूल कॉलेज पे डिपेंड करता है, स्कूल कॉलेज से जाकर के ले सकते हो। अभी छुट्टी उट्टी के माहौल चल रही है तो अपने यहाँ से देख लेना, लेकिन जिस बच्चों का आया है admit card वहां देख लो, जिनका आ गया है उनका समझ लो, नहीं आया है तो ध्यान से समझ लो क्या क्या निर्देश जारी किए गए हैं, सबका वही रहेगा, ध्यान से समझिएगा। अगला छठा निर्देश जारी किया गया है कि परीक्षार्थी को प्रत्येक विषय की परीक्षा के लिए एक ओएमआर उत्तर पत्रक एवं एवं उत्तर पुस्तिका मिलेगी। यानी कि जितने भी बच्चे परीक्षा में जाएंगे उसको एक ओएमआर सीट दिया जाएगी और एक उसको उत्तर पुस्तिका दिया जाएगा, यानी कि कॉपी दिया जाएगा, जिस पर परीक्षार्थी की विवरण अंकित रहेगा। विवरण का मतलब आपका सब कुछ लिखा हुआ रहेगा, आपका नाम, आपके, आपके, आपका रोल नंबर, रोल कोड, ये सब कुछ उस पर अंकित रहेगा। एक बार दिखाना ओएमआर सीट थोड़ा मैं बता देता हूं, एक बार मैंने दिखाया था। परीक्षार्थी ओएमआर उत्तर पत्रक एवं उत्तर पुस्तिका पर उपरांत जो भी चीज लिखा गया है उसका जांच कर लें और जांच करके यह बता लें, यह साबित कर लें कि यह उन्हीं का ओएमआर सीट है। देखो इस तरीके से आपका ओएमआर सीट मिलेगा, इस पे आपका नाम लिखा हुआ रहेगा, आपका फोटो रहेगा, आपका रोल कोड रोल नंबर रहेगा, पंजीयन संख्या रहेगी, कौन से पाली में एग्जाम दे रहे हो वो रहेगी, विषय कोड रहेगा, कौन से विषय के एग्जाम दे रहे हो ये रहेगा, परीक्षा की तिथि रहेगी। ये सबका पहचान करनी है कि जो आपको कॉपी मिली है वो उस पे आप ही की फोटो है ना। ये बिहार बोर्ड में पहली बार ऐसा हुआ, दो तीन सालों से, दो सालों से लगभग हो रही है, दो से तीन सालों से, कि आपके कॉपी पे आपकी फोटो छपके आ रही है, आपकी नाम छपके आ रही है, आपकी रोल कोड रोल नंबर छपके आ रही है। तो ये मिला लेनी है। अगर यहां पे बिहार बोर्ड ने साफ साफ कह दिया है कि अतिरिक्त ओएमआर सीट उत्तर पुस्तिका नहीं दी जाएगी, यानी कि एक में अगर आपको किसी प्रकार की गड़बड़ी आपने कर देते हैं या गड़बड़ी आप हुआ तो समझो कि दोबारा ओएमआर सीट नहीं मिलेगी। स्कूल नहीं है कि आपने एक कॉपी खराब हो गया तो दूसरा कॉपी सर जी ला करके दे दीजिए, तो ऐसा चीज नहीं होने वाली है, ये बात समझना। समझ गए? चलो सातवां निर्देश समझना। सेवेंथ बोला गया है कि उत्तर पुस्तिका प्राप्त होने पर परीक्षार्थी उनके आवक आवरण पृष्ठ पर परीक्षार्थी के लिए निर्देश दिए रहेंगे, उन्हें आप अवश्य पढ़ें और उसका अनुपालन करें। यानी कि जो भी उत्तर पुस्तिका मिलेगी ना, कॉपी जो आपको मिलेगी उसमें कुछ निर्देश दिए गए रहेंगे आपके लिए, उस निर्देश को जरूर पढ़ना, क्योंकि कई बार कई चीजें बदलाव कर दी जाती है, एग्जाम हॉल में ये बात पता चलती है, है ना। तो उस निर्देश को आप लोग जरूर पढ़िएगा, जो कॉपी मिलेगी उसमें कुछ निर्देश दिया गया होगा आप सभी बच्चों के लिए। Then okay, अगला निर्देश आगे समझिएगा। परीक्षार्थी द्वारा उत्तर पुस्तिका के कवर पृष्ठ के बायां भाग में केवल विषय का नाम एवं उत्तर देने का माध्यम अंकित किया जाएगा। जिस सेट कोड का प्रश्न पत्र आपको मिला है उसी उस प्रश्न पत्र सेट कोड को बक्स में अंकित करते हुए प्रश्न सेट कोड वाले पर गोला यानी कि नीले और बाल पेन से उसे भरना होगा। इसका कहने का मतलब यह है कि जो आपको पेपर मिलेगा ना, क्वेश्चन पेपर, उस पर सेट कोड रहेगा। सेट कोड का मतलब किसी का सेट कोड ए रहेगा, बी रहेगा, सी रहेगा, डी रहेगा। एक बार क्वेश्चन पेपर दिखाना, क्वेश्चन पेपर मैं बच्चों को दिखा दूं थोड़ा सा।
उसमें एबीसीडी लिखा हुआ रहेगा। उस एबीसीडी को आपको सबसे पहले ओएमआर जो सीट रहेगी, इस प्रकार से ओएमआर सीट शायद आपको स्पष्ट नहीं दिख रही होगी, इस तरीके से क्वेश्चन पेपर जो आपको मिलेगी, यहाँ पे देखो ये डी नंबर सेट कोड है, मैं पढ़ाता हूं तो भी बताता हूं आपको कि देखो इस तरीके से डी रहेगी, यहाँ पे A B C D E F I G कुछ भी हो सकता है, दस को सेट तैयार किया गया है। और इसमें क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ए से लेकर के जे तक आपको दिया गया सेट कोड, यहाँ पे जो भी सेट कोड होगा आपको भर के उसको गोला लगाना होगा, ये बिहार बोर्ड कहता है। डन, आगे बढ़ते हैं। कह रहे कि दाहिने भाग में भी प्रश्न सेट कोड को बक्स में दिए, बक्स में अंकित करते हुए प्रश्न सेट कोड को वाले गोले को आप अच्छे तरीके से गोला करें, यानी कि भर दें, है ना। अब कह रहा है कि जो भी निर्देश आपको दिया गया है, जैसे प्रश्न पत्र क्रमांक अंकित करते हुए अपना पूरा नाम, विषय का नाम अंकित करते हुए परीक्षार्थी अपना द्वारा पुनः हस्ताक्षर किया जाएगा ओएमआर पत्रक को परीक्षार्थी। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि आपको इसमें क्या करना है कि जो भी चीजें यहाँ पे विवरण आपको दी गई है वो तो दिया रहेगा, लेकिन उसके साथ अपना पूरा हस्ताक्षर, आपको सेट कोड का नाम, ये आपने उस ओएमआर सीट में आपको भरना होगा, ठीक है। वो जाओगे तो मिल जाएगा। वैसे मैंने ओएमआर सीट कैसे भरनी है इसके भी बारे में मैंने चर्चा कर दी है। डन, आगे आगे कह रहा है नौ नंबर निर्देश समझिएगा, एक एक निर्देश बहुत अति महत्वपूर्ण है। उत्तर पुस्तिका के पृष्ठ को मोड़े या फाड़े नहीं अथवा बीच में भी इसे व्यर्थ खाली ना छोड़े। देखो ये ओएमआर सीट है, कई बार बच्चे जाते हैं तो ऐसे वैसे कर देते हैं, इसको मोड़ देते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, या इसको बीच में कुछ खाली कर देते हैं, या उत्तर पुस्तिका मिलती है कॉपी दो पेज लिखते हैं, दो दो पेज के बाद एक पेज पर खाली छूट जाता है और तीसरे पे लिख देते हैं, तो फिर ऐसा नहीं करनी है। ये बिहार बोर्ड साफ साफ कहता है, देखो ओएमआर जो सीट है ना, ये कभी भी मत मोड़िएगा, क्योंकि कंप्यूटर में स्कैनिंग करते वक्त दिक्कत हो जाएगी यार, ये बात समझना, ठीक है। कंप्यूटर में स्कैनिंग स्कैनिंग जो होगी वो करते वक्त आपको दिक्कत हो जाएगी, तो कभी भी इसको मोड़ना नहीं है, ठीक है। ये कटिंग नहीं करनी है, इसमें इरेजर ब्लेड वगैरह नहीं लगानी है, नाखून नहीं लगानी है, जिस तरीके से कॉपी आपकी आई है वैसा ही साफ सुथरा रहनी चाहिए, गंदा नहीं करनी है। चलो आगे कह रहा है दस नंबर निर्देश कि प्रश्न पत्र में दी हुई संख्या के अनुसार अपने उत्तरों की संख्या लिखेंगे और प्रश्न उत्तर के समाप्त होने पर अंतिम में एक नीचे क्षैतिज रेखा भी खींच देंगे। कहने का मतलब है कि जो भी प्रश्न पत्र दी हुई है उसके अनुसार प्रश्नों को लिखेंगे, जो भी क्वेश्चन बना रहे हैं उसको लिखे, और जब समाप्त हो जाएगा तो उसे क्षैतिज रेखाएं खींच देंगे कि भाई मैंने इसको समाप्त कर दिया, इसको बना दिया। अगला ग्यारहवां नंबर, यदि उत्तर पुस्तिका में रफ कार्य करने की आवश्यकता है, देखो जब भी मैथ की पेपर होती है या फिर साइंस की पेपर होती है तो उसमें हम लोग को रफ कार्य करना होता है, यानी कि कुछ लिखना होता है, जोड़ घटाव गुणा भाग करना होता है। तो जब वैसे कार्य को करनी होती है तो उसके लिए अतिरिक्त कोई कॉपी नहीं दिया जाता है, आपको जो कॉपी मिली है उसी में करना होता है। तो कहा है कि आप उसमें अपना रफ कार्य कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ ध्यान दीजिएगा तो परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका के अंतिम पृष्ठ पर रफ, रफ कार्य कर सकते हैं। सबसे लास्ट वाला पेज आपको जो होगा कॉपी का, सबसे लास्ट वाला पन्ना जिसे पन्ना बोलते हैं, पेज होता है, उस पर आप रफ कार्य करिएगा, लेकिन ऊपर लिख दीजिएगा रफ कार्य, ये ध्यान दीजिएगा। उसके साथ साथ परंतु परीक्षा उपरांत यानी परीक्षा के जब बाद परीक्षार्थी उस रफ कार्य को काट कर दे, काट देंगे यानी कि क्रॉस लगा देंगे, या फिर इस तरीके से देखो, मान ले रफ कार्य हो गया, रफ लगा करके इसे इस तरीके से काट देना, और नहीं तो आपको करना क्या है, इस तरीके से आप लोग काट देना, मतलब उसके काट के जरूर आना, ठीक है, रफ कार्य को। ये साफ साफ इसमें admit card में भी Bihar Board दे दिया है निर्देश। अगला, जिससे कि एग्जामिनर को चेक करते हुए कॉपी, कॉपी जब चेक करेंगे वो, तो उनके समस्या ना हो कि उनको ये ना समझ में आ जाए कि भाई साहब ये बनाया है क्या कोई किस क्वेश्चन का आंसर, अब वो तो गंदा दिखेगा तो नंबर काट लेंगे। ऐसे में आप रफ कार्य लिख करके उसको क्रॉस कर देना कि भाई साहब मैंने यहाँ पे रफ कार्य किया था, ठीक है, मैं सबका पढ़ने वाला हूं, ये कुछ स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा मैं, लेकिन मैं पढ़ के समझा रहा हूं, उसे समझ लेना, और admit card आया होगा तो आगे रख लो और आगे रख करके उसे समझ लो, ठीक है। चलो आगे कह रहे कि उपयुक्त उत्तर पुस्तिका ए और बी के निर्देश निर्दिष्ट स्थान में परीक्षार्थी द्वारा प्रत्येक विषय की परीक्षा में प्रश्न पत्र क्रमांक, उत्तर पुस्तिका एवं ओएमआर सीट एवं उत्तर पत्र की क्रमांक बक्स में जरूर भरें। यानी कह रहा है कि जब आपकी अटेंडेंस बनाई जाएगी, देखो अगर अटेंडेंस बनाते वक्त गलती कर दिए या फिर अटेंडेंस आपने नहीं बनाई तो समझ जाओ आपका एग्जाम, आपका रिजल्ट पेंडिंग हो जाएगी। एग्जाम हॉल में जितना जरूरी आपको पेपर को सॉल्व करना है उतना ही जरूरी आपका अटेंडेंस बनाना है। अटेंडेंस बनाते वक्त आपको ओएमआर सीट पे एक सीरियल नंबर दिया गया रहेगा इस तरीके से यहां पे, ठीक है, यहां पे सीरियल नंबर, इस सीरियल नंबर को उस पर लिखा जाएगा। कॉपी भी, भी मिलेगी उस पर भी सीरियल नंबर रहेगी, उस भी सीरियल नंबर को लिखना है। वहां पे आपका पूर्ण हस्ताक्षर होना चाहिए कि आपने एग्जाम आप ही दे रहे हो। यह अटेंडेंस बनेगी आपकी उपस्थिति पत्रक जो आपको मिलेगी। यह Bihar Board साफ साफ कहा है। तेरह नंबर इन्होंने कहा रहा है कि परीक्षा कक्ष में एक दूसरे से मदद लेने या बातचीत करने अथवा किसी प्रकार का कदाचार अपनाने के अपराध में पकड़े गए परीक्षार्थियों को परीक्षा से निष्कासित कर दिया जाएगा। उत्तर पुस्तिका एवं ओएमआर उत्तर पत्रक पर व्हाइटनर, इरेजर, नाखून, ब्लेड इत्यादि का इस्तेमाल करने पर उसे सर्वदा वर्जित कर दिया जाएगा। ऐसा पाए जाने पर कदाचार का मामला मानते हुए परीक्षा, परीक्षा फल अमान्य कर दिया जाएगा। यानी कह रहा है कि अगर आपने किसी भी बच्चों से अपनी सहायता ली एग्जाम हॉल में, अगर आप एग्जाम हॉल में किसी भी बच्चों से अपना सहायता ली कि मुझे ये बता दो, वो बता दो, ये कर दो, वो कर दो, तो समझो उसके बाद से सारा का काम तमाम। अगर पकड़े गए तो आप चीटिंग में पकड़े गए तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। दूसरी व्हाइटनर, इरेजर, नाखून, ब्लेड वगैरह का किसी का भी इस्तेमाल नहीं करनी है, नहीं तो आपका परीक्षा फल नहीं आ जाएगा, यानी कि रिजल्ट आपकी पेंडिंग हो सकती है। चौदह, चौदहवां निर्देश क्या बोला गया है, परीक्षा प्रारंभ होने से एक घंटा के अंदर किसी भी परीक्षा को परीक्षा केंद्र से बाहर जाने की अनुमति नहीं मिलेगी। वीक्षक को समर्पित ओएमआर उत्तर पत्रक, उत्तर पुस्तिका परीक्षार्थी को पुनः नहीं लौटाई जाएगी। कहा जा रहा है कि मान लो कि आप गए एग्जाम हॉल में और एक घंटा का पहले ही आपको टॉयलेट जानी है या फिर आपको पानी पीने जाना है, तो आपको पानी पीने जाना है तो नहीं जाना है जब तक एक घंटा समाप्त नहीं होता है।
जब तक पहली घंटी नहीं बजे जाती है उसके पहले मत जाइएगा एग्जाम हॉल में, इसलिए पूरा व्यवस्था वगैरह करके जाइएगा अपना, ताकि टॉयलेट वॉयलेट ना लगे कम से कम एक घंटा के लिए, ठीक है। दूसरी चीज, अगर पानी पीना होगा तो वहां पे टीचर उपस्थित होंगे, उस टीचर से आप कह दीजिएगा कि मुझे पानी पीनी है, आप पानी की व्यवस्था करिए, तो वह आपके लिए पानी ला करके खुद देंगे टीचर, लेकिन अपने सीट को छोड़ के नहीं जानी है, है ना। ये मजाक की बात है ना, टीचर पानी पिलाएंगे तुम लोग को, है ना। अगर पानी चाहिए तो टीचर को बोल देना, वहां पे या तो स्टाफ होंगे तो लाके देंगे, और नहीं तो टीचर खुद जाकर के पानी आपके लिए लेकर के आएंगे बोतल में, और फिर आप पानी पीजिएगा, है ना। उस दिन आप लोग एकदम मौज करिएगा, है ना। ये चीजें होती है, ये ये निर्देश बिहार बोर्ड द्वारा दिया गया, लेकिन एक घंटे के बाद आप जा सकते हो। लेकिन जाते वक्त अगर आप बाहर जाइएगा तो अपना admit card अपने हाथों में लेकर के जाइएगा, भूल मत जाइएगा। अगर अपना admit card छोड़ करके गए तो समझो कि भाई साहब दिक्कत हो जाएगी, है ना। आपको भेज दिया जाएगा, आप कुछ भी चिल्लाते गिड़गिड़ाते रह जाइएगा, नहीं नहीं मैं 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 परीक्षार्थी हूँ, परीक्षार्थी हूँ, परीक्षार्थी, मैं परीक्षा देने आया हूँ, उससे मतलब नहीं है, है ना। इसलिए आप जब भी, भी टॉयलेट जाए या फिर पानी पीने जाए एक घंटा के बाद से, तो admit card लेकर के साथ में जाइएगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा, गौर करिएगा। अगली चीज क्या है, अगला है कि यदि किसी विद्यालय या प्रधान द्वारा अपने विद्यालय के किसी भी परीक्षार्थी के निर्गत हुए परीक्षा पत्र, यानी कि ये प्रवेश पत्र में उसके किसी भी विवरण में अपने स्तर से सुधार या परिवर्तन कर दिया जाता है तो उसे सुधार को विलंब बिल्कुल मान्य नहीं होगा। और पर, यहाँ पे कहा जा रहा है कि केंद्राधीक्षक द्वारा उस परीक्षा परीक्षार्थी को मात्र उसके प्रवेश पत्र और रोल सीट और उपस्थित पत्र में आवंटित विवरण के आधार पर ही परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा। प्रवेश पत्र के मुद्रित विवरण में परिवर्तन करने वाले विद्यालय प्रधान के विरुद्ध नियमानुसार प्रशासनिक कार्रवाई भी की जाएगी। ये देखो सबसे बड़ी एक बात, खास बात यह है, कहा जा रहा है कई बार ऐसे बच्चों का होता है, जैसे मैं बार बार कहता हूं कि देखो कुछ बच्चों का क्या होता है कि भाई साहब नाम सही है लेकिन फोटो किसी और का आ गया है, फोटो सही है या नाम किसी और का आ गया है, तो अगर प्रिंसिपल के द्वारा उसे काट करके और आपका नाम लिख दिया गया उस पर, यानी कि उसे सुधार कर दिया गया उस admit card पे, वह मान्य नहीं होगा। और उस पे प्रिंसिपल पे कदाचार जो है प्रशासनिक कार्रवाई भी किया जा सकता है कि आपको ऐसा करने का अधिकार नहीं दिया गया है। बिहार बोर्ड द्वारा जो admit card जारी किया गया है, जो अंकित किया गया है, रोल कोड, रोल नंबर, नाम, फोटो कुछ भी हो, वही उसका मान्य होगा, कोई भी उसके बाद सुधार नहीं कर सकता है। इसलिए पहले मैं बता दूं कि बिहार बोर्ड द्वारा बताया गया था कि आप डमी admit card जो है उसे डाउनलोड करो, उसे चेक करो, अगर किसी प्रकार की त्रुटियां होती है तो सुधार कर लो, लेकिन अब किसी प्रकार की सुधार नहीं होगी, यह ध्यान रखिएगा। लेकिन हाँ, जब रिजल्ट आपकी आ जाएगी, जब एग्जाम दे करके आ जाओगे, अगर आपको कोई गड़बड़ी मिलती है उसके बाद आपको सुधार करवाने का मौका दिया जाता है, सुधार हो जाएगी, लेकिन बड़ा दौड़ना धूपना होता है, है ना, बहुत जाना होता है, कभी कभी छपरा जाइए, कभी पटना जाइए, कभी यहाँ जाइए, कभी वहाँ जाइए, अपने जिले के डीओ ऑफिस में जाइए, बहुत सारे फलान ठिकान हो जाती है। तो वो चीज़ें देखना किसी के साथ तो ऐसा नहीं ना हुआ है।
बताइए सर admit card कैसे लेंगे? अरे भाई साहब admit card आपके स्कूल से मिलेगी, स्कूल में जाओ और ले लो, ठीक है, स्कूल में जाकर के ले लेना। ओके यस गुरुजी, तो ये चीजें हो गई। अगला, परीक्षार्थी मास्क लगाकर परीक्षा हॉल में शामिल होंगे और इसे बोल्ड कर दिया गया है ताकि आप इसे अवश्य माने। अभी तो कोरोना वायरस का मामला खत्म है, लेकिन फिर भी बिहार बोर्ड ये दावा करता है कि आप लोग अपना अपना मास्क लेकर के जाइएगा, है ना, मुंह में जो है ना वो लगा लीजिएगा अपना अपना। ये बोला है मास्क को लेकर के ही जाना है अपने परीक्षा हॉल में, है ना, बिना मास्क को नहीं जानी है परीक्षा हॉल में। कई बार कई सेंटर में अनुमति भी दे दिया जाता है, लेकिन अगर वहां पे टाइट एग्जाम कर दिया गया तो समझो कि जरूरत पड़ जाएगी और उस समय कहां ढूंढने जाइएगा मास्क, इसलिए जेब में रख करके जाइएगा, जरूरत पड़ी तो लगा लेना, नहीं जरूरत पड़ती तो उसको रखे रहना, है ना, ये काम कर लेना। ओके तैयार हो? चलो अब कॉपी कैसे लिखनी है, ओएमआर सीट कैसे भरनी है मैंने बता दिया है। ओएमआर सीट कैसे भरनी है वो वीडियो देख लीजिएगा, इस चैनल पर उपस्थित है, है ना। और जितने भी दसवीं के बच्चे हैं, आज संस्कृत के पूरे 200 क्वेश्चन हम पढ़ाने वाले हैं साढ़े पांच बजे। दूसरी बात, तो क्लास में जरूर जुड़िएगा। दूसरी बात कि मैथ की कैप्सूल हम लेकर के आ चुके हैं। मैथ में सबसे ज्यादा समस्या आपको हो रही है, तो 15 दिन में हम पूरे 15 चैप्टर खलास कर, करने वाले हैं। उसके बाद आपको Model Paper कराएंगे, प्रैक्टिस सेट करवाएंगे और फिर एग्जाम में बैठवाएंगे और हंड्रेड पे हंड्रेड लाओगे। तो वो क्लास जो है आपको नहीं छोड़नी है, दिन में 11 बजे। तीन चैप्टर अभी तक मैं जब तक मैंने आज के दिन तक तीन चैप्टर खत्म हो गया है, पहला दूसरा तीसरा, जिसमें काफी सारे बच्चों ने प्यार दिखाया उस वीडियो पे, उस क्लास पे। एक बार शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हो तो कर लो, नहीं तो फिर से admit card download अपने मोबाइल से बाबू नहीं कर सकते हो, ये ध्यान रखो। तो कर लो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे आपको क्लास नहीं मिल पाएगी। और ये अंतिम और आखिरी मौका है जिसमें पहली बार ऐसे बिहार बोर्ड में हो रहा है कि मैं आपको पूरे पंद्रह चैप्टर पंद्रह दिन में Objective Subjective दोनों पढ़ा रहा हूं। और डंके के चोट पे कह रहा हूं कि उससे बाहर आपके एग्जाम में अगर एक भी क्वेश्चन पूछ दिया तो मेरे से सवाल कर रहा है कि mantu sir आपने कहा था कि ये क्वेश्चन नहीं आएगी और क्यों आ गया। मैं आपको होमवर्क भी देता हूं, बशर्ते उसको डेली रिवीजन करना होगा। और जैसे मैं आपके सामने पूरे दिन रात खड़ा हूं, एक कर दिया हूं, ढाई बजे तीन बजे तक मैं जगा रहता हूं आपके लिए, तो आप करिए। इसके बाद अगर अच्छा प्यार दिखाते हो, बढ़िया सपोर्ट दिखाते हो, तो आगे भी और भी सब्जेक्ट अगर कैप्सूल चाहिए, बढ़िया चाहिए तो पढ़ सकते हो। तो मैथ के कैप्सूल्स के तीन क्लासेस हो चुकी है, इसके बाद क्लासेस होने वाली है, जो बच्चे नहीं देखे वो देख लेंगे और अपने दोस्तों साथियों में शेयर कर देंगे। अब बताइए आपका कमेंट क्या है, दो चार कमेंट पढ़ लें। सर प्रैक्टिकल कॉपी में प्रमाण पत्र कैसे, प्रमाण पत्र प्रैक्टिकल कॉपी में प्रमाण पत्र क्या भरना होता है यार? अरे प्रैक्टिकल की कॉपी आते हैं, स्कूल में जाओगे उसमें सारा प्रैक्टिकल की कॉपी के लिए तो प्रैक्टिकल का एक बुक आता है, उसको सारा छाप देना होता है, सबसे इजी तो वही है, उसमें क्या करना है। Thank you sir बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बढ़िया बाबू, शुक्रिया। बस आप ही के लिए जो भी इंपोर्टेंस चीजें होती है मैं सोचता हूं कि बता दूं ताकि आपको एग्जाम में दिक्कत ना हो। अब आप अपना देख सकते हैं कि कैटेगरी चेंज है या नहीं है, अब आप अपना admit card में मिला लीजिएगा।
हाँ हाँ सारा जब पढ़ोगे मैथ के कैप्सूल तब ना सारा का सारा लड़ेगा, बिल्कुल लड़ेगा। भाई साहब एक बच्चा कह रहा है कि मेरे date of birth Aadhaar card पे कुछ अलग है और रजिस्ट्रेशन कार्ड पे अलग है, तो admit card में भी अलग होगा। ऐसा काहे करते हो गलती लापरवाही चीजें, इसको ध्यान से देना। अब तो कोई चीज होने वाले नहीं है, बट अपना admit card वगैरह लेकर के जाना, उसके साथ अपना आईडी कार्ड वगैरह लेके जाना ताकि एग्जाम हॉल में दिक्कत ना हो, ठीक है। ये चीज को समझना। ओके डन, तो जुड़ोगे एक बार थम्स अप करो, स्माइल करोगे सर आज साढ़े पांच बजे जुड़ेंगे सर बहुत ही शानदार तरीके से, क्योंकि संस्कृत आज आपको हम पढ़ाने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से। और इसके बाद से ग्यारह बजे की जो क्लास है मैथ की कैप्सूल्स का, क्या आपने देख लिया क्लास? एक बार मुझे कमेंट करके बताओ, उसका पीडीएफ नोट्स भी ले लिए हो ना। ओके साथियों, मैं विदा लेता हूं इस क्लास से। शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से पढ़ते रहिए, मौज करते रहिए और एकदम तांडव मचाते रहिए, धमाल मचाते रहिए, एकदम नागिन डांस करते रहिए। ओके साथियों, लव you, मैं मिलता हूं अगले वाली क्लास में शानदार और जबरदस्त।